सड़कों पर सर्दी, गर्मी, भूख, प्यास झेलते हुए बेसहारा कुत्तों को डॉग लवर्स तक पहुँचाने के लिए देहरादून की परवीन पुरी अभियान चला रही है। वह सड़क से डॉगी को उठाकर डॉग लवर्स से अडॉप्शन करवाती है। परवीन अपनी संस्था वॉइस ऑफ एनिमल के जरिए बेजुबान जानवरों की आवाज़ बनती हैं, यानी उनकी परेशानी समझती हैं।
भागदौड़ भरी ज़िंदगी में आज किसी के पास वक्त नहीं है कि वह अपने आसपास रहने वाले बेज़ुबान जानवरों को देखे और उनकी परेशानियों को समझे। लेकिन देहरादून की परवीन पुरी साल 2016 से अब तक कई ऐसे बेज़ुबान जानवर जिनमें डॉगीज़ जो कि स्ट्रीट डॉग्स होते हैं, उनको जो है अडॉप्शन करवाती हैं और कई तरह से उनका ख्याल रखती हैं।
बेजुबानों के लिए 2016 से कंटिन्यू शुरू किया हुआ है। इनको मैंने शुरुआत कैसे की थी, मैंने मरते हुए इनको देखा था। लोग सड़कों के नीचे ही मार के चले जाते थे, फिर पीछे मुड़ के भी नहीं देखते थे उसमें जान है या नहीं है। तो मैंने शुरुआत इन्हीं से की, इनको रेस्क्यू किया, इनका ट्रीटमेंट करती हूँ और फिर उनको सेफ़ जगह पे पहुँचा देती हूँ। और जो डॉग्स वगैरह बच्चे होते हैं उनको मैं रेस्क्यू करके अडॉप्शन जगह जगह पे कैंप लगा के, पहले तो स्टार्टिंग मेरी हुई थी हमारे जो गली में अट्ठाईस बच्चे अट्ठाईस अट्ठाईस बच्चे हुए थे, ठीक है। तो उनको मैंने कहा कि मैं इनको सबको इनकी माओ को फ़ीड करवाती थी, सत्तर अस्सी डॉग्स थे, तो उनकी माओ को फ़ीड करवाती थी, तो तीन फीमेल डॉग ने बच्चे दिए थे, तो वो अट्ठाईस बच्चे थे टोटल। मैंने कहा कि
जब शुरू किया था ये सब काम तो क्या फैमिली का कैसा, क्योंकि कई लोग जानवरों को पसंद नहीं करते हैं, तो फैमिली से कैसा रिस्पॉन्स रहा?
फैमिली मेरी अच्छी है, ऐसा कुछ नहीं है। पहले थोड़ा थोड़ा आनाकानी हुई थी, लेकिन मेरी फैमिली भी बहुत अच्छी है। मेरे ससुर जी भी हैं और घर में मेरी सास सासू माँ तो पसंद नहीं करती थी, लेकिन अभी सासू माँ की डेथ हो चुकी है, तो अभी कोई मेरे को रोकने टोकने वाला नहीं है। बच्चे भी मेरे बहुत लविंग हैं। मेरी बेटी दिल्ली में रहती है, वो भी बहुत करती है। बेटा हॉस्टल में रहता है, वो वहाँ पे भी मेरे को आए दिन फ़ोन करता रहता है कि मम्मी इस डॉगी को ये हो गया, उसे ट्रीटमेंट क्या करना है, क्या मेडिसिन देनी है, सब मैं यहाँ से उसे फॉलो करती हूँ।
की तरफ से कहा जाता है कि हाँ, जो भी आपके स्ट्रीट डॉग्स हैं उनके लिए किया जा रहा है, नसबंदी के कुछ प्रोग्राम्स होते हैं, तो किस तरह से देखती हैं, कुछ ऐसे मामले सामने आए हैं जिसमें आप कुछ राय देना चाह रही हो?
मैं मैं तो ये कहूँगी कि देखिए, मोदी जी हों, योगी जी हों, चाहे कोई भी मिनिस्टर हो ना, आज तक उन्होंने सब इंसानों के लिए ही किया है, है ना। मैं चाहती हूँ, मेरे को आज कोई ऐसा बंदा बता दीजिए कि जिन्होंने कहा होगा कि हमने जानवरों के लिए इतना किया है, इतना लगाया है, उनका शेल्टर ऐसा बनाया है बेचारे जानवरों।
पे आउट ना पे आउट।
और आए दिन जो प्राइवेट हॉस्पिटल वगैरह भी खुल रखे हैं ना, खून निचोड़ लेते हैं। जो इंसान है ना, वो ना चाह के भी उठा नहीं सकता जानवर को, इलाज ही नहीं करवा पाता। तो ऐसा होना चाहिए, मोदी जी को भी करना चाहिए, एक शेल्टर ऐसा बनाना चाहिए, उनकी नसबंदी का हर जगह एबीसी सेंटर खोलने चाहिए और क्रूल्टी से ना पकड़ा जाए कि कैच जो रेस्क्यू करते हैं नसबंदी के लिए, उनको क्रूल्टी से ना पकड़ के प्यार से काबू किया जाए। और मैं चाहूँगी कि कॉलोनी में जितने भी अगर दस कुत्ते हैं ना तो दस कुत्तों का ही स्टेलाइजेशन करवाएँ। अगर एक भी छूट जाता है ना तो वो पॉपुलेशन बढ़ती जाती है।
बिल्कुल, पॉपुलेशन पर भी काम करना ज़रूरी है।
पॉपुलेशन बिल्कुल।
मैम, आपसे ये जानना चाहेंगे कि आप अडॉप्शन प्रोग्राम चला रही हैं, जो भी ये स्ट्रीट डॉग्स होते हैं, कहीं ना कहीं मतलब एक तरह से उनको एक सहारा मिल सके, उनको एक शेल्टर मिल सके।
बिल्कुल बिल्कुल जी जी जी।
तो सबसे पहली बात ये कि लोगों का रिस्पॉन्स क्या होता है, क्योंकि ये किसी ब्रीड के तो डॉग्स है ही नहीं, और कैसे जो है लोगों को आप बनाती हैं कि हाँ ये डॉग भी अच्छे हैं?
बिल्कुल।
हम्म।
बिल्कुल, कि इसमें मेल है या नहीं है, कौन सी ब्रीड है। तो मैं सीधा बोलती हूँ कि आप कहाँ से आए हैं, हम इंडिया के हैं ना, तो इंडिया इंडियन ब्रीड है ये। तो बहुत माथा पच्ची करनी पड़ती है। फीमेल का मैं पूरा अपना देती हूँ, मैं इनको स्टेरिलाइजेशन करवाऊंगी, वैक्सीन की आप आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। तो फिर हाँ ले जाते हैं ईजीली ईजीली। और मैंने कम से कम साढ़े चार हज़ार से ज़्यादा अडॉप्ट करवा दिए 2016 के अठारह से लेके अभी तक।
बिल्कुल। मैम, आपसे ये जानना चाहेंगे कि आपको काफ़ी साल हो गया है, साल 2016 से आप इन बेज़ुबान जानवरों के लिए काम कर रही हैं, तो इनका आपकी तरफ कैसा रुझान होता है इनका, क्योंकि जो है बेज़ुबान जानवर भी फीलिंग्स को समझते हैं, तो कैसे आप ज़ाहिर करेंगी कि हाँ इनका जो प्रेम है, इंसान अगर जो है इंसानियत में ही सिर्फ प्रेम भावना नहीं देखने के लिए मिलती है, तो कैसे ज़ाहिर करेंगी?
बिल्कुल।
क्या कुछ ऐसा होता है आप?
बिल्कुल, मैं ये कहती हूँ कोई भी जानवर एग्रेसिव नहीं होता है, है ना। एग्रेसिव तो हम लोग इंसान होता है। कोई भी अभी किसी फीमेल डॉग ने बच्चे दे रखे हैं, उनके बच्चे उनके पास से भी जाएंगे तो उन्हें लगेगा रीलोकेट करके आ जाते हैं।
पास पैदा हुए हैं दूसरे दिन उठा के।
तो वो माँ तो एग्रेसिव होगी होगी, माँ को छोड़ के हर कोई डॉग एग्रेसिव होगा, उनको खाने को नहीं मिलता, पीने को नहीं मिलता। मैं यही चाहूँगी हर कॉलोनी में ऐसा सिस्टम बनाया जाए कि हर, दो रोटी हर घर से निकाल के एक उनका बाउल बनाया जाए, पानी की अलग से अरेंजमेंट किया जाए, कोई एग्रेसिव नहीं होगा।
तो ये थी हमारे साथ परवीन पुरी जी, जो लगातार साल 2016 से इन बेज़ुबान जानवरों के लिए काम कर रही हैं। परवीन जी जिस तरह से देहरादून में काम कर रही हैं, इसी तरह से अगर हम सभी लोग मिलकर काम करें तो इन बेज़ुबान जानवरों की जो है ज़िंदगी संवर सकती है। देहरादून से मैं हिना आज़मी, News18 Local के लिए।